नमस्कार दोस्तों, GK Arjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है history DSSSB PGT part 133 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, निम्नलिखित में से किसने रामायण का बांग्ला रूपांतरण प्रस्तुत किया था? यानी रामायण को बांग्ला भाषा में किसने लिखा था? तो ये लिखे थे कृतिवास ने। आंसर होगा बी, कृतिवास। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर अकबर ने इबादत खाना का निर्माण किया था? तो अकबर ने इबादत खाना का निर्माण किया था किस स्थान पर? तो ये किया था फतेहपुर सीकरी में। अगर डेट पूछता है कब किया था तो हो जाएगा 1575 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर चार है, अकबर ने किसे कविप्रिय की उपाधि से विभूषित किया? अकबर ने किसे कविप्रिय की उपाधि से विभूषित किया? तो ये किया था राजा बीरबल को। आंसर होगा सी, राजा बीरबल को। यानी देखा जाए तो अकबर के जो शासनकाल था उसमें हिंदी साहित्य का अत्यधिक दिलचस्पी था और उसका पोषण भी करता था। और उसके समय के प्रसिद्ध कवि थे बीरबल, जिनको जो है कविप्रिय की उपाधि से सम्मानित किया था अकबर ने। क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्नलिखित में से कौन सी जागीर स्थानांतरित नहीं की जा सकती? तो कौन सी जागीर स्थानांतरित नहीं की जा सकती? तो वह है वतन जागीर। क्वेश्चन नंबर छः है, सुप्रसिद्ध कोहिनूर शाहजहां को भेंट किया। तो सुप्रसिद्ध कोहिनूर शाहजहां को किसने भेंट किया? कोहिनूर एक हीरा है, तो ये शाहजहां को किसने भेंट किया था? तो इसका आंसर होगा बी, मीर जुमला ने। क्वेश्चन नंबर सात है, जिस चित्रकार ने तुजू के जहांगीरी के मुख्य पृष्ठ के लिए चित्र बनाया उसका नाम था। यानी तुजू के जहांगीरी के मुख्य पृष्ठ पर जो चित्र बनाया गया था उस चित्रकार का नाम पूछा जा रहा है इसमें, तो वो चित्रकार कौन था? तो वो था अबुल हसन। आंसर हो जाएगा सी, अबुल हसन। क्वेश्चन नंबर आठ है, खफी खां को मुंतखबल उल-लुबाब की रचना गुप्त रूप से करनी पड़ी क्योंकि? उनकी रचना गुप्त रूप से करनी पड़ी क्योंकि क्योंकि तो इसका आंसर हो जाएगा सी, औरंगजेब इतिहास लेखन के विरुद्ध था। क्वेश्चन नंबर नौ है, मनसबदारी संस्था। तो मनसबदारी संस्था है क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, शासकीय नियुक्ति द्वारा होती थी। मनसबदारी संस्था जो है शासकीय नियुक्ति द्वारा होती थी।
क्वेश्चन नंबर दस है, जिस मुगल सम्राट ने फारसी में आत्मकथा लिखी उसका नाम था, तो उसका नाम था जहांगीर। आंसर होगा सी, जहांगीर, जिसने अपनी आत्मकथा तुजुक जहांगीरी लिखी थी फारसी भाषा में। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, प्रथम अंग्रेजी फैक्ट्री स्थापित हुई, तो प्रथम अंग्रेजी फैक्ट्री कहाँ स्थापित हुई थी? तो ये हुई थी सूरत में 1608 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर बारह है, निम्नलिखित में से कौन यूरोपीय वासी सर्वप्रथम भारत आए? तो कौन यूरोपीय वासी सबसे पहले भारत आए? तो ये आए थे पुर्तगाली। क्वेश्चन नंबर तेरह है, ईस्ट इंडिया कंपनी को भारत में व्यापार प्रारंभ करने की आज्ञा सबसे पहले किस सम्राट ने दी? तो सबसे पहले किस सम्राट ने दी थी? तो वो थे जहांगीर ने। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से कौन न तो जौहरी था और न ही शिल्पकार? तो वो था मनुची। आंसर होगा डी, मनुची। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, द्वितीय पुर्तगाली वाणिज्यिक अभियान के नेता का नाम था, तो द्वितीय पुर्तगाली वाणिज्यिक अभियान के नेता का नाम क्या था? तो इनका नाम था Alvares Cabral, Alvares Cabral. Question number सोलह है, शिवाजी का राज्याभिषेक जिस जगह हुआ उसका नाम था, तो उसका नाम था रायगढ़ में। अब देखिए शिवाजी का जो राज्याभिषेक हुआ था पंद्रह जून, पंद्रह जून सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में हुआ था। इनका वेद मंत्रों और हिंदू रीति रिवाजों से हुआ था। और जो राजाभिषेक कराए थे पंडित, उनका नाम था गंगा भट्ट, <clears throat> या एक और नाम था उनका विश्वेश्वर, जो बनारस के पंडित थे, और उन्होंने छत्रपति की उपाधि ग्रहण की और रायगढ़ को अपनी राजधानी बनाया था राजाभिषेक में, जो 15 जून सोलह को हुआ था। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, जिस वर्ष शिवाजी ने शाइस्ता खां को हराया था या पराजित किया था, तो किस वर्ष शिवाजी ने शाइस्ता खां को पराजित किया था? तो ये किए थे सोलह ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर अठारह है, जिस शासक के शासनकाल में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ उसका नाम था, तो उसका नाम था बालाजी बाजी राव। तो बालाजी बाजी राव के समय हुआ था पानीपत का तीसरा युद्ध। कब हुआ था? ये चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ ईस्वी को हुआ था। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ ईस्वी को हुआ था अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में, जिसमें मराठों की पूर्णतः हार हुई थी। तो उस समय जो शासक था बालाजी बाजीराव था।
क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, मोकासा शब्द का अर्थ था। तो मोकासा शब्द का क्या अर्थ था? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, नगद वेतन के बदले दिया गया भूमि अनुदान। मोकासा शब्द का क्या अर्थ होता है? नगद वेतन के बदले दिया गया भूमि अनुदान। अब देखिए ये मोकासा शब्द जो है मराठों के समय में ही लिया गया था। तो मोकासा जो है एक प्रकार के भूमि अनुदान थी जो सेनापति या जमींदार आदि को दिया जाता था वेतन के बदले, यानी वेतन के बदले भूमि दे दी जाती थी और भूमि से जो राजस्व अपना इकट्ठा होता था वो वेतन के रूप में प्रयोग करते थे। तो उसी को मोकासा कहा जाता था। ये मराठों के शासनकाल में मोकासा लागू किया गया था। क्वेश्चन नंबर बीस है, दिए गए संकेत की सहायता से निम्नलिखित घटनाओं को तिथि क्रम में रखें। दिया है सूरत की संधि, अरे सॉरी पुरंदर की संधि, सूरत की लूट, शाइस्ता खां के शिविर की लूट और तोरण विजय। तो इसमें आंसर हो जाएगा आपका एक क्रम से है ये, नीचे से तोरण विजय, इसके बाद शाइस्ता खां का शिविर, फिर सूरत की लूट, फिर पुरंदर की संधि। तोरण की विजय देखा जाए तो ये हुआ था पंद्रह सॉरी सोलह सौ सोलह सौ तैंतालीस ईस्वी में तोरण विजय। शाइस्ता खां भी बताएं सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में। सूरत लूट हुआ था सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में। पुरंदर की संधि हुई थी सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में। तो ये डेट है, इस डेट से क्रम से नीचे से क्रम से चार तीन दो एक क्रम है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, सिखों को एक सैन्य लड़ाकू जाति के रूप में परिणित करने का प्रयास किया था। तो ये प्रयास किया था, किसने प्रयास किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, गुरु हरगोविंद ने। गुरु हरगोविंद ने। क्वेश्चन नंबर बाईस है, मुगल साम्राज्य के किस भाग को अहमद शाह अब्दाली ने सबसे पहले विजित किया था? तो अहमद शाह अब्दाली ने सबसे पहले जो विजित किया था वो था पंजाब। क्वेश्चन नंबर तेईस है, मराठों के विरुद्ध अहमद शाह अब्दाली को समर्थन देने के लिए शुजाउद्दौला केवल इसलिए प्रेरित हुआ क्योंकि, किस लिए प्रेरित हुआ क्योंकि, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, वह अपने स्वयं को राज्य, स्वयं के राज्य को सुरक्षित रखना चाहता था। आंसर सी होगा इसका। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार दीजिए, कथन और कारक से ये कथन या वक्तव्य दिया गया है। मुगलों का सैन्य संगठन प्रारंभिक अठारहवीं शताब्दी में ध्वस्त हो गया, सही है। दूसरा तर्क दिया है, जागीरदारी व्यवस्था में संकट की स्थिति आ गई थी, ये भी सही है। यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है, तो आंसर हो जाएगा ए।
क्वेश्चन नंबर 25 है, बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो बक्सर के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो बंगाल का नवाब था मीर जाफर। आंसर होगा ए, मीर जाफर। क्वेश्चन नंबर 26 है, बंगाल के दोहरे शासन को किस अंग्रेज शासक ने समाप्त किया था? तो अंग्रेज शासक था वारेन हेस्टिंग। आंसर हो जाएगा B, Warren Hasting. Question number 27 है, जिसके शासनकाल में ब्लैक होल दुर्घटना घटित हुई उसका नाम था? तो उसका नाम था सिराजुद्दौला। सिराजुद्दौला। और यह घटना घटी थी 20 या कहीं कहीं 21 देता है, 20 या 21 जून को 1756 ईस्वी में। ब्लैक होल बंगाल के नवाब था उस समय कलकत्ता में। क्वेश्चन नंबर 28 है, निम्नलिखित में से किसने अंग्रेजों को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी अधिकार प्रदान किए? तो ये प्रदान किए थे शाह आलम द्वितीय ने। क्वेश्चन नंबर 29 है, निम्नलिखित में से किस स्थान की जमींदारी इब्राहिम खान ने अंग्रेजों को बख्श दी थी? तो ये बख्श दी थी सुतानुटी, कालीखात और गोविंदपुर के। आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर 30 है, रॉबर्ट क्लाइव जिस रूप में पहली बार बंगाल आया था वह था, तो वह आया था कलकत्ता पर पुनः कब्जा करने वाले अभियान दल के नेता के रूप में। तो ये थे वीडियो आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के आगे से शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।